नमस्कार, आप देख रहे हैं नवदेश टाइम। पेश है आज के मुख्य समाचार। अलीपुरा के पास दो ट्रकों की हुई आमने सामने की भिड़ंत में ड्राइवर गंभीर रूप से हुआ घायल। बरसात से गन्ने व हरे चारे को मिली संजीवनी। वार्ड नंबर चार के लोगों को भुगतना पड़ रहा जलापूर्ति विभाग की लापरवाही का खामियाजा। नई शिक्षा नीति अनुसार लागू वैदिक गणित बारे बच्चों को दी जानकारी। शिक्षण संस्थानों में महिला सुरक्षा विषय पर हुआ जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन। अब खबरें विस्तार से। सहारनपुर कुरुक्षेत्र हाईवे मार्ग पर बुधवार को गाँव अलीपुरा के पास दो ट्रकों के आमने सामने की भिड़ंत हो गई। वहीं एक ट्रैक्टर ट्रॉली भी इसकी चपेट में आ गई। दुर्घटना में एक ट्रक का चालक अंदर फंस गया, जिसे कड़ी मशक्कत के बाहर निकाल हॉस्पिटल में भर्ती करवाया गया। वहीं हाइड्रा मशीन की मदद से ट्रकों को सड़क से साइड में किया गया। मिली जानकारी के अनुसार रेत से लदा एक ट्रक रादौर से लाडवा की साइड जा रहा था। वहीं लाडवा की ओर से एक खाली ट्रक रादौर साइड आ रहा था। गाँव अलीपुरा के पास दोनों की आमने सामने की भिड़ंत हो गई। पास से गुजर रहा रेत से भरा एक ट्रैक्टर ट्रॉली भी इनकी चपेट में आ गया। दुर्घटना में रेत से लदे ट्रक के चालक को गंभीर चोटें आई हैं, जिसका उपचार हॉस्पिटल में चल रहा है। घायल ड्राइवर राजस्थान का बताया जा रहा है। बुधवार को क्षेत्र में आई बरसात से पिछले कई दिनों से पड़ रही चिलचिलाती गर्मी से लोगों ने राहत की सांस ली। वहीं इस बरसात से भीषण गर्मी के कारण सूख रहे हरे चारे व गन्ने की फसल को भी कुछ हद तक फायदा पहुँचा है। गन्ना कृषि अधिकारियों के मुताबिक इस बरसात से गन्ने में आई बीमारी से भी फसल को फायदा पहुँचा है। गन्ना कृषि विकास अधिकारी कमलजीत ने बताया कि भीषण गर्मी के कारण गन्ने की फसल में ब्लैक बग सहित गोब व जड़ की सुंडी का भी प्रकोप बढ़ गया था। गर्मी के कारण कीटनाशकों का भी इस पर कोई प्रभाव देखने को नहीं मिल रहा था। उन्होंने बताया कि बुधवार को बरसात से गन्ने की फसल में आई बीमारी से फौरी तौर पर राहत जरूर मिलेगी। जलापूर्ति विभाग की लापरवाही के चलते शहर के वार्ड नंबर चार की बस्ती के लोग नरकीय जीवन जीने पर मजबूर हो रहे हैं। वार्ड में जहां सीवरेज के मेन होल जगह जगह से लीक हो रहे हैं, वहीं पेयजल पाइपलाइन से गंदा पानी घरों में सप्लाई हो रहा है। वार्ड वासियों का आरोप है कि शिकायत के बाद भी विभागीय अधिकारियों की नींद नहीं टूट रही है। बुधवार को विभागीय कार्यप्रणाली से खफा स्थानीय लोगों ने प्रदर्शन कर अपना रोष जाहिर किया। इस मौके पर स्थानीय लोगों ने दो दिन तक समस्या का समाधान नहीं किए जाने पर विभाग के कार्यालय पर अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन की चेतावनी दी है। वहीं इस बारे जलापूर्ति विभाग के एसडीओ रवि नाइक से बात की गई तो उन्होंने कहा कि वार्ड में आज ही कर्मचारियों को भेजकर जाम सीवरेज को खुलवाया जाएगा। वहीं पेयजल पाइपलाइन में कहां पर लीकेज है, यह चेक कर इस समस्या का भी समाधान किया जाएगा। रादौर की गांव गुमथला राव स्थित Maharaja Agrasen senior secondary public school में बुधवार को गणित विषय पर गेस्ट लेक्चर का आयोजन किया गया।
इस मौके पर डॉक्टर योगेश चंद्रा ने बच्चों को नई शिक्षा नीति के अनुसार लागू किए गए वैदिक गणित के बारे में विस्तार से जानकारी दी। उन्होंने बताया कि नई शिक्षा नीति के अनुसार वैदिक गणित तीसरी कक्षा से बारहवीं तक लागू किया गया है। उन्होंने कहा कि गणित विषय को वैदिक मैथ के द्वारा आसानी से किया जा सकता है, जिससे बच्चों के अंदर गणित विषय को लेकर पैदा होने वाले डर की भावना समाप्त होकर रुचि पैदा होगी। वहीं स्कूल प्रबंधक डॉक्टर सुदेश बंसल ने कहा कि ऐसी गतिविधियां स्कूल में होने से बच्चों में विषय से संबंधित व सरकार द्वारा बनाई गई नीतियों की जानकारी बनी रहती है। बुधवार को मुकुंदलाल नेशनल कॉलेज में महिला प्रकोष्ठ द्वारा समाज में स्त्री सम्मान बढ़ाने हेतु शिक्षण संस्थानों में महिला सुरक्षा विषय पर एक जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में छात्राओं को महिला सुरक्षा पर एक लघु फिल्म भी दिखाई गई। महिला प्रकोष्ठ की कन्वीनर डॉक्टर माला शर्मा ने छात्राओं को वर्तमान परिस्थिति में महिलाओं के प्रति हिंसा को देखते हुए स्वयं को सुरक्षित रखने का आह्वान किया तथा अपने अधिकारों के प्रति सजग होते हुए आत्मविश्वास आदि गुणों को भी विकसित करने पर बल दिया गया। रादौर व आसपास की खबरों के लिए जुड़े रहें नवदेश टाइम के साथ। नमस्कार।